हेलो दोस्तों, और एक और बार आप सभी का स्वागत है अपने चैनल पे। आशा करता हूं आप लोग काफ़ी चीज़ें सीख रहे हैं, लर्न कर रहे हैं, ग्रो कर रहे हैं, इनकेस कर रहे हैं। मेक श्योर लाइक कीजिए और अगर अभी तक आपने इस चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया है तो याद से कर लीजिए। दोस्तों जैसे कि आपको पता है अपनी एक ऑलरेडी सीरीज चल रही है जिसमें कि हम कॉमन ट्रेडर्स की मिस्टेक्स के बारे में बात कर रहे हैं और पैरेलली अगर कुछ करंट इवेंट आता है या कोई इंटरेस्टिंग कमेंट आता है, कुछ सवाल आता है तो हम ज़रूर उसको कवर करने की कोशिश करते हैं। तो दोस्तों याद से आप कमेंट सेक्शन में किन किन विषयों पे, किन किन टॉपिक्स पे वीडियो चाहते हो आप लिखो, क्योंकि आप लोगों को पता है ये channel basically based on your doubts ही बनता है। बाकी लोग क्या रहता है कि जो सिर्फ ट्रेंडिंग चल रहा है उसी पे बनाते हैं। अपना सिस्टम है ठीक है, ट्रेंडिंग पे नहीं बनाएंगे हर बार, कभी कभार बनाते हैं, बाकी अपन दूसरे एस्पेक्ट्स को भी टच करते हैं ताकि आप लोगों का डाउट्स क्लियर हो जाए। तो एक इंटरेस्टिंग सवाल आया लास्ट वीडियो में जो कि हमारे नज़र में आया, टीम ने देखा, मैंने भी देखा। तो वो सवाल था डिफरेंस बिटवीन वॉरेन बफेट और Jim Simons. दोनों लेजेंड है और आज के शॉर्ट वीडियो में हम डिस्कस करेंगे इन दोनों की जीवनियों के बारे में। तो सबसे पहले तो कमेंट सेक्शन में लिख दीजिए कि आप इन दोनों में से किससे ज़्यादा प्रभावित और इंस्पायर्ड हैं। नीचे कमेंट सेक्शन में लिखिए इंस्पायर्ड बाय और आगे लिखिए वॉरेन बफेट या फिर Jim Simons. देखा जाए कि भाई ज़्यादातर भारत में लोग इन दोनों में से सबसे ज़्यादा किससे इंस्पायर्ड हो। तो चलिए डिफरेंस के साथ शुरू करते हैं। पहला फंडामेंटल डिफरेंस तो दोस्त यही है कि एक इनमें से है वैल्यू इन्वेस्टर और दूसरा है ट्रेडर। सो, जाहिर सी बात है वैल्यू इन्वेस्टर कौन हो गया? Value investor plain and simple सी चीज़ है, हो गए वॉरेन बफेट साहब और दूसरे Jim Simons हो गए ट्रेडर, Hedge fund manager. दूसरा अगर आप जो देखते हैं वो इनकी कंपनीज के ऊपर है, जैसे वॉरेन बफेट सर चलाते हैं Berkshire hatway और Jim Simons सर चलाते हैं रेजोनेंस टेक्नोलॉजी। सो बेसिकली इनका फंडा ऐसा रहता है कि वॉरेन बफेट साहब जो बर्कशायर, जिनको स्टोरी पता होगी, यूट्यूब पे तो बहुत लोगों ने उस पर वीडियो बना दी है। संक्षेप में बताऊं तो एक टेक्सटाइल कंपनी थी जिसको उनने बाद में टेक ओवर कर दिया और वो अभी उनकी होल्डिंग कंपनी है जिसपे कि उनकी कंपनीज के शेयर होल्ड किए जाते हैं, जिसके शेयर भी लिस्टेड हैं और शायद 10-12 करोड़ रुपए का एक शेयर आता है विदाउट स्प्लिट। मतलब सोच सकते हैं, मतलब अगर कोई टारगेट रखना चाहता है, एम रखना चाहता है, सही में बफेट साहब का भक्त है, तो आप ऐसे कर सकते हो कि मैं जीवन में उनका एक शेयर या दो शेयर तो ओन करके रहूँगा, इस तरह का आप टारगेट रख सकते हो। वहीं पे Jim Simons सर का इस तरह का नहीं है, वो हेज फंड मैनेज करते हैं लेकिन उनने लिमिट कर दिया है, वो नए फंड्स नहीं ले रहे हैं। पॉइंट ऐसा है कि देखिए क्या होता है, जब आप ट्रेडिंग स्ट्रैटेजी की बात करते हो तो आफ्टर अ सर्टेन टाइम एक लिमिटेशन आ जाता है जो स्केल अप नहीं हो पाता है। तो ये उन लोगों के लिए है जो पता नहीं पांचवी कक्षा फेल होते हैं और ज़बरदस्ती हर बंदे के पीछे पड़ जाते हैं कि भैया तुम चार सौ परसेंट बनाए, आठ सौ परसेंट बना तो तुम तो बफेट को पीछे छोड़ दोगे। अरे भैया इस साल बना लिया बिकॉज कैपिटल कम है, जब उन लेवल के कैपिटल बन जाओगे तो बीस परसेंट भी बन जाता है, दैट इज़ गुड इनफ साल का कंपाउंडिंग में वो अच्छा बन जाता है। यू नीड टू अंडरस्टैंड, जब आपका कैपिटल छोटा होता है तब कंपाउंडिंग आसान होता है, कैपिटल जितना बढ़ता है लिक्विडिटी कंस्ट्रेन आ जाती है, मार्केट पार्टिसिपेशन का कंस्ट्रेन आ जाता है, प्लस मैनेज करना उतना रिस्क इतना आसान नहीं होता है बिकॉज आप अब दिखने लग जाते हो बड़े ऑपरेटर्स को, आपकी पोजीशंस दिखने लग जाती है, so obviously you can not mess around with those people. तो ये बहुत एक इंपॉर्टेंट चीज़ है, तो ये आपको समझना है। चौथा जो इनके बीच डिफरेंस है वो उनकी लाइफस्टाइल में, जहाँ की वॉरेन बफेट अभी भी अपनी चालीस साल पुरानी कार चलाते हैं। बहुत कम लोगों को पता है Jim Simons जो फिफ्टी फिफ्टी टू ईयर्स के बाद एक्चुअल में उनका करियर शुरू हुआ, तो ये उन लोगों के लिए है जो एज को बोलते हैं कि यार मेरी एज इतनी हो गई तो अब मैं इन्वेस्टिंग और ट्रेडिंग नहीं कर सकता, तो सब बहाना है। उनने फिफ्टी के बाद, उससे पहले नो डाउट उनका बहुत इम्पेकेबल रिकॉर्ड रहा है in academics, but trading investing में नहीं, बट फिफ्टी के बाद चालू करने वाला भी अल्ट्रा सक्सेसफुल है। तो वॉरेन बफेट साहब जैसे सबको पता है एक simple lifestyle, simple living, high thinking करते हैं। Jim साइमन साहब की सोच थोड़ी ऐसी है कि यार कमा किस लिए रहे हैं, उड़ाने के लिए तो कमा रहे हैं, तो थोड़ा बहुत करें। तो उनके पास मेगा यॉट है, यॉट नहीं मेगा यॉट, मतलब वो इसको चार सौ पाँच सौ करोड़ के जो यॉट होते हैं वो है, जेट है, मेन स्ट्रीट पे विदेश में उनका घर है, बंगला है, बड़े बड़े प्लॉट्स हैं। आर एन डी रिसर्च पे वो बहुत सारा खर्चा करते हैं, और सिर्फ ट्रेडिंग रिसर्च नहीं, अलग अलग उसका बेसिकली क्या होता है, ज़्यादा पैसा आ जाता है तो सब अपने अपने तरीके से खर्च करते हैं। अब जैसे आप और मैं हो गए, हम लोगों के पास ज़्यादा पैसा आता है तो हम क्या करते हैं, चिंचपोकली से घाटकोपर तक लोकल में चले जाते हैं, वो भी फर्स्ट क्लास में। लेकिन ये बड़े लोग रहते हैं तो इनका कुछ अलग अंदाज रहता है, तो ये उस तरह से खर्च करते हैं, सबका अपना अपना तरीका है। सो ये एक उनका एक और दूसरा डिफरेंस है। नेक्स्ट जो डिफरेंस है, वॉरेन बफेट साहब जो प्रिंसिपल फॉलो करते हैं जिसके बेसिस पे ये इन्वेस्ट करते हैं वो होता है वैल्यू इन्वेस्टिंग, जो बेंजामिन ग्राहम से इंस्पायर्ड है। जो नए दोस्त हमारे साथ जुड़े हैं, एक किताब है द इंटेलिजेंट इन्वेस्टर, अगर आप वो पढ़ते हैं तो आपको बेंजामिन ग्राहम की फिलॉसफी, उनका माइंडसेट और वॉरेन बफेट साहब क्या फॉलो करते हैं वो आपको समझ में आएगा, तो आप पढ़ सकते हैं। और, और एक किताब है जो Jim Simons के ऊपर आई है, आई थी last year, but to be very honest उस किताब में इतना डिटेलिंग नहीं है। वो हाइप्ड इसलिए थी क्योंकि पहली बार इतने फेमस Hedge fund manager के ऊपर कोई तो एक किताब आई है। काफ़ी लोगों ने सोचा था स्ट्रैटेजी निकलेगी, कुछ नहीं है, ऊपर की स्टोरी है, अच्छा है, इंस्पिरेशनल लगेगा, बट अगर आप चाहते हैं कि कोई स्ट्रैटेजी वहाँ से निकल आए तो वो आपको नहीं मिलेगा। The man who crack the market, the man maths वाले जो उनके ऊपर है, तो वो उस who solve the market sorry, तो वो आपको इतना नहीं भी पढ़ोगे तो चलेगा, that is the thing. So एक क्वांट मेथड्स फॉलो करते हैं, complete algo and quant Jim Simons साहब, जहाँ के Berkshire hatway के वॉरेन बफेट साहब कंप्लीट वैल्यू इन्वेस्टिंग पे फोकस करते हैं। एक और डिफरेंस है, वॉरेन बफेट साहब ओनली बाय एंड होल्ड वाले बंदे हैं, मतलब वो शॉर्ट सेलिंग करके नहीं बनाते हैं, उनका मेन एजेंडा रहता है बाय एंड होल्ड, और उसके बाद पीढ़ी दर पीढ़ी तक बैठे रहो। मतलब ये एक इंस्पिरेशन है, ये एक इंस्पिरेशन है उन लोगों के लिए जो आईटीसी लेके बैठते हैं कि आज नहीं तो कल, नहीं तो 700 साल बाद ये शेयर जरूर बढ़ेगा। तो अगर आप आईटीसी को लेके भावुक हैं तो वॉरेन बफेट साहब की फ़ोटो अपने सामने लगा लीजिए ताकि आप इसको होल्ड कर सकते हैं। एंड रिमेंबर, मैं कभी भी आईटीसी पे जोक नहीं करता हूँ, तौबा तौबा। सो वो एक चीज़ हो गई। नेक्स्ट है रिटर्न्स जो इनने अपने लिए और अपने क्लाइंट्स को बना के दिए हैं। तो वॉरेन बफेट का एनुअलाइज्ड, वॉरेन बफेट साहब का annualised C A G R almost 27 to 28% आता है, जो आज की युवा पीढ़ी के लिए बहुत कम रहेगा। लेकिन दोस्तों जब कंपाउंडिंग चलता है ना तो मज़ा आ जाता है। हर ढाई तीन साढ़े तीन साल में जब आपका पैसा डबल होता है तो 2 का 4, 4 का 8, 8 का 16, 16 का 32, इसी तरह जब वो कंपाउंडिंग होता रहता है, that is the fun. But Jim Simons ने कमाल की चीज़ करी, उनका एनुअलाइज सी ए जी आर 60% प्लस है after commission which he charges to his clients. तो आप सोच सकते हो कि यार गजब चीज़ है। मैं आपको यहाँ पर एक चीज़ बता दूं कि जो एस्पायरिंग फंड मैनेजर्स है, जिनको फंड मैनेज करना है आगे जाके, आप अगर सी ए जी आर को इस बेसिस पे इन दोनों को कंपेयर नहीं किया जा सकता। अब काफ़ी लोग बोलते हैं कि और Jim Simons इसलिए अच्छा है। देखिए दोनों रिस्पेक्टेबल बंदे हैं, दोनों फेमस हैं और दोनों लेजेंड्स हैं। एक ने इन्वेस्टिंग से पैसा बनाया, एक ने ट्रेडिंग से बनाया। तो पहला मिथ क्लियर है कि ट्रेडिंग से भी पैसा बनता है। लेकिन आपको समझना है कि वॉरेन बफेट साहब का अगर एक्चुअल में देखें स्टेक इन ऑल, तो उनके पास तो 70 साल से, ऑलमोस्ट 70-80 साल से वो मार्केट में है, तो उनका सी ए जी आर ऑब्वियसली डिक्लाइन होगा क्योंकि काफ़ी स्विंग्स आ जाते हैं ना इतने समय में। लेकिन Jim Simons साहब का जो आता है वो 24-25 साल के हिसाब से, 20 से 25 साल के बेसिस पे हम देखते हैं, तो obviously he has a long way to go. Obviously उन्हें साइकिल्स देख लिए हैं, बट ज़रूरी है। तो वॉरेन बफेट साहब जहाँ बाय एंड होल्ड करते हैं, Jim Simons साहब ने अपने सबसे बड़ा पैसा शॉर्ट सेलिंग से बनाया। सो 2008 also he made good amount of money, उसके बाद भी बनाया। तो बिकॉज हेज फंड है तो hedge fund always gets this opportunity to do all those things, तो वो उनके पास आ जाता है। नेक्स्ट Uh, ये चीज़ है कि वॉरेन बफेट साहब जो इंडस्ट्री है, हेज फंड इंडस्ट्री, उसको लेके थोड़े पेसिमिस्टिक है। उनका कहना है कि भाई इंडेक्स फंड ले लो, ईटीएफ ले लो, वो at any point of time hedge fund और ट्रेडर्स को बीट कर देगी। लेकिन वहीं पे Jim Simons साहब ने एक एग्जाम्पल सेट किया, और सिर्फ उनने नहीं, जो top 30-40 hedge fund managers, उनने एग्जाम्पल सेट किया कि अगर खेल खेलना आता है तो आप खेल में जीतोगे। ये सब बहाने हैं कि सिर्फ इंडेक्स फंड्स परफॉर्म करेगा। वॉरेन बफेट साहब की तो एक स्टोरी भी है कि उनने चैलेंज किया था काफ़ी सारे हेज फंड मैनेजर्स को, 10 साल बाद देखते किसका रिटर्न ज़्यादा होता है, बेंचमार्क इंडेक्स का या आपकी स्ट्रैटेजीज और ऑल का, और बेंचमार्क इंडेक्स का हो गया था। लेकिन समय बदलता है, अगर आपके पास आर्ट है, आपके पास स्किल है, तो आप एनी टाइम उस चीज़ को बीट कर सकते हैं। सो, दोस्तों ये तो मेजर डिफरेंस थे। अब मैं आपको एक और डिफरेंस बताना चाहूंगा जिसके साथ अपन समाप्त करेंगे इस पूरे वीडियो को, because I want to keep it short, simple, crisp. अ, अभी तक आपको जो जो भी इसमें से नया कुछ सीखने मिला या आपके कुछ ओपिनियन है तो कमेंट सेक्शन में बिल्कुल लिखिए कि इसमें आपको क्या इंटरेस्टिंग लगा और किसके हिसाब से क्या एक सही लगा, दैट इज़ वन। बट यहाँ पर आपको मैं एक बता दूं कि अगर हम इनको डायरेक्टली कंपेयर करने जाए Jim Simons को और Warren Buffett को, सो दैट इज़ अनजस्टिफाइड, क्योंकि एक ट्रेडर, एक इन्वेस्टर एक शॉर्ट सेलिंग भी करता है, दूसरा ऑब्वियसली वेट करेगा सही अपॉर्चुनिटी के लिए। एक ऐसे व्यक्ति हैं जिनने बहुत सारे स्विंग्स देख लिए, एक ने ज़्यादा स्विंग्स नहीं देखे हैं, तो we can not actually compare these two people. But with due respect दोनों अपने अपने लेवल पे एक चीज़ सिद्ध कर चुके हैं कि अगर आप दिलो जान से, अगर आप सच्ची शिद्दत से किसी भी प्रोफेशन को लेते हैं, मैं सिर्फ ट्रेडिंग इन्वेस्टिंग की बात नहीं कर रहा हूँ, किसी भी प्रोफेशन पे आप सच्ची शिद्दत, सच्ची मेहनत से अगर आप लग जाते हो और समय देते हो, याद रखो दोनों ने टाइम दिया है। ये ऐसे लोग नहीं हैं जो आके बोलेंगे अरे भैया आज लिया एक का तीस, एक का तीस, पता नहीं वो क्या ऐड चलता रहता है, हाय गाइस तीस गुना बना लिया हमारे, जो भी है। सो आपको, अच्छा अपन मजाक नहीं करते, सो सॉरी। सो आप लोगों के लिए एक सिंपल सा एक यहाँ पे लेसन है, पेशेंस रखो, एक दो साल में रईस बनने की कोशिश मत करो। जो लोग जितने जल्दी कम टाइम में रईस बनते हैं वो उतने जल्दी नीचे भी गिर जाते हैं, फिर उनको अक्ल ठिकाने आती है। तो पेशेंस रखो, सिस्टम को फॉलो करो और अपने वीडियोस को लाइक करते रहो, बिकॉज जितना ज़्यादा इसको लाइक्स मिलेगा और कमेंट मिलेगा उस बेसिस पे अपन और रेगुलर बनाते रहेंगे। कुछ भी पसंद आए तो लाइक कीजिए। Keep learning, keep growing, keep investing and keep trading.